Hello my dear students, welcome to Defence Taiyari. बच्चों आज हम बात करेंगे Oxygen Containing Compounds के चैप्टर की। मतलब कि इस चैप्टर में हम वो सारे कंपाउंड्स देखने वाले हैं जिसके पास ऑक्सीजन होगा। ठीक है, कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले बात आती है हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव्स की। ठीक है, और ये जो हमारे हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव्स हैं ये दो तरह के होते हैं। Number one aliphatic and number two is aromatic hydroxy derivative. ठीक है, अब हम बात करेंगे यहाँ पे एलिफेटिक की। तो जो एलिफेटिक हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव है बच्चे, उसमें क्या होता है कि जो OH ग्रुप है, ठीक है, अब वो किसके साथ अटैच होगा? डायरेक्टली अटैच होता है sp3 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के साथ। ठीक है, और ऐसे कंपाउंड्स को हम बोलते हैं अल्कोहलिक कंपाउंड। अल्कोहलिक कंपाउंड्स मतलब कि ऐसे कंपाउंड जिसके अंदर OH ग्रुप sp3 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के साथ अटैच है, दैट इज अल्कोहलिक कंपाउंड। और वहीं पे अगर हम बात करें एरोमेटिक हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव की, तो यहाँ पे जो हमारा OH ग्रुप है वो अटैच होता है किसके साथ? sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के साथ, या फिर मैं बोलूँ एक बेंजीन रिंग के साथ अटैच होता है। ठीक है, तो ऐसे कंपाउंड्स को बोला जाता है फिनोलिक कंपाउंड। ठीक है, क्या बोला जाएगा? फिनोलिक कंपाउंड। इतनी सी बात समझ में आती है हमारे। चलिए अब आगे चलते हैं। तो हमारे पास है एलिफेटिक हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव। अब इसको ना मैं क्लासिफाई कर रहा हूं किसके बेसिस पे, नंबर ऑफ OH ग्रुप, कि OH ग्रुप मेरे पास कितने हैं उसके बेसिस पे मैं इसको क्लासीफाई कर रहा हूं। तो यहाँ पे एक टाइप आती है हमारे पास, सबसे पहली मोनोहाइड्रिक। ठीक है, मोनोहाइड्रिक। मोनोहाइड्रिक कंपाउंड कौन से होंगे? जिसके पास सिर्फ और सिर्फ वन OH ग्रुप होगा। सिर्फ एक OH ग्रुप आपको अगर देखने को मिले तो वो मोनोहाइड्रिक होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखा CH3CH2 और इसके साथ मैंने एक OH लगा दिया। ठीक है, तो इसमें एक ही OH दिखाई दे रहा है तो ये मोनोहाइड्रिक है। दूसरे नंबर पे आते हैं हमारे पास डाईहाइड्रिक।
डाईहाइड्रिक। अब देखो डाई, डाई का मतलब दो, तो यानी कि यहाँ पे हमारे पास दो OH ग्रुप होंगे, ठीक है। तो वो डाईहाइड्रिक कंपाउंड्स होते हैं हमारे। जैसे कि फॉर एग्जांपल, तो हम यहाँ पे एक एग्जांपल लिखें C H two C H two, और इसके साथ भी एक OH ग्रुप है और एक इसके साथ भी OH ग्रुप है। तो यहाँ पे इस कंपाउंड में हमें दो OH ग्रुप देखने को मिल रहे हैं। सो ये डाईहाइड्रिक कंपाउंड हो गया। देन हम बात करते हैं नेक्स्ट, तो हमारे पास इसके बाद आता है ट्राईहाइड्रिक कंपाउंड, ठीक है, ट्राईहाइड्रिक। अब ट्राई का मतलब तीन, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे तीन हमारे पास क्या होंगे, OH ग्रुप होंगे। तो फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं C H two C H C H two, और इनके साथ क्या लगा हुआ है, OH ग्रुप लगा हुआ है। तो यहाँ पे इस कंपाउंड में आपको तीन OH ग्रुप देखने को मिल रहे हैं। आगे चलते हैं, इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास पॉलीहाइड्रिक कंपाउंड। पॉलीहाइड्रिक, और पॉलीहाइड्रिक में बहुत सारे OH ग्रुप होंगे, ठीक है। अब वो बहुत सारे कितने हो सकते हैं, एन नंबर्स में हो सकते हैं। तो एन नंबर्स में क्या होंगे, OH ग्रुप हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने यहाँ पे लिखा C H two C H C H C H two, ठीक है, मैं कितने भी बना सकता हूँ, मेरी इच्छा है। तो ये एक पॉलीहाइड्रिक कंपाउंड है जिसमें बहुत सारे क्या हैं, OH ग्रुप है, ठीक है। तो इतनी सी बात समझ में आती है। अच्छा, इसके बाद हम एलिफेटिक हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव्स को दोबारा से क्लासीफाई कर रहे हैं, लेकिन इस बार मैं क्लासीफाई कर रहा हूँ नेचर ऑफ कार्बन के बेसिस पे, कि कार्बन का नेचर कैसा है, ठीक है। इसके बेसिस पे एलिफेटिक हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव्स को क्लासीफाई किया मैंने तीन तरह से। पहला प्राइमरी, ठीक है, या तो प्राइमरी अल्कोहल होगा आपका, या सेकेंडरी अल्कोहल होगा, या फिर आपके पास टर्शरी अल्कोहल हो सकता है, ठीक है। तो तीन तरह के हो गए। अब इसमें कार्बन कैसा है, प्राइमरी वाले में प्राइमरी कार्बन है, सेकेंडरी में सेकेंडरी है, टर्शरी में टर्शरी है। चलो देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब जैसे मैं कोई भी प्राइमरी एग्जाम्पल, प्राइमरी अल्कोहल का एग्जाम्पल लिखूँ तो C H three C H two O H, ये क्या है, एक प्राइमरी अल्कोहल है। सेकेंडरी का एग्जाम्पल लिखूँ तो ये देखो C H three C H, इस ये जो कार्बन है इसके साथ दो सी एच थ्री हैं और इसी के साथ क्या है, एक ओ एच ग्रुप अटैच है। तो आप देख पा रहे हो कि इस कार्बन के साथ दो कार्बन अटैच है और इसी कार्बन के साथ एक ओ एच ग्रुप अटैच है, तो ये सेकेंडरी अल्कोहल हो गया हमारे पास। और टर्शरी का एग्जाम्पल लिखे तो एक कार्बन के साथ क्या है, ओ एच है और इसके साथ तीन कार्बन अटैच है, तो तीन सी एच थ्री मैं यहाँ पे अटैच कर देता हूँ। So this is my tertiary alcohol, ठीक है। ये मेरा क्या हो गया, टर्शरी हो गया, ये सेकेंडरी हो गया और ये प्राइमरी हो गया। अब आगे चलते हैं।
अब हम बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले मोनोहाइड्रिक अल्कोहल की। मोनोहाइड्रिक अल्कोहल, अब नाम से पता चल रहा है मोनोहाइड्रिक अल्कोहल मतलब कि जो इसके पास एक OH ग्रुप होगा। समझ में आती है बात? तो हमारे पास यहाँ पे भी स्टार्टिंग होगी general method of preparation, general methods of preparation, कैसे बनाए हम, है ना, प्रिपरेशन करेंगे। तो प्रिपरेशन करने के लिए सबसे पहला मेथड आता है हमारे पास फ्रॉम एल्केन्स। हम एल्केन से अल्कोहल बनाएंगे और कैसे बना सकते हैं? बाय ऑक्सीडेशन। हमें ऑक्सीडेशन करवाना पड़ेगा। अब देखो मेरे पास है कोई भी एल्केन है, लाइक सी एच थ्री कार्बन, इसके साथ एक और सी एच थ्री, इसके साथ एक और सी एच थ्री अटैच है, और ये मेरे पास एक टर्शरी एल्केन है, ठीक है। इस टर्शरी एल्केन का मैं क्या कर दूं, मैं इस टर्शरी एल्केन का ऑक्सीडेशन कर दूं, तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज़ करना पड़ेगा, जो मैंने यूज़ कर लिया के एम एन ओ फोर, ठीक है। और जस्ट मैंने इसको सिंपली हीट कर दिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब हम इसको ऑक्सीडाइज कर देंगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ, तो यहाँ पे जो कंपाउंड हमारे पास बनेगा वो बनेगा सी एच थ्री। देखो मैं इसको होल थ्राइस लिख देता हूँ, इस कार्बन के साथ एक ओ एच ग्रुप आकर अटैच हो जाएगा, तो यहाँ पे मेरे पास एक टर्शरी अल्कोहल बन गया, ठीक है। टर्शरी एल्केन से टर्शरी अल्कोहल मैंने बना दिया, जाहिर सी बात है मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ऑक्सीडेशन कर दिया। दूसरे मेथड की बात करते हैं अब हम, तो दूसरा मेथड आता है हमारे पास फ्रॉम एल्कीन्स। अब मुझे एल्कीन से बनाती बनाने हैं क्या, अल्कोहल, मतलब डबल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन वालों से। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा एल्कीन्स का, अगर मैं एल्कीन्स का कर दूं हाइड्रेशन, ठीक है, एल्कीन्स का हाइड्रेशन कर देते हैं, तो चलिए करके देख लेते हैं। भाई मेरे पास है एक compound C H three C H double bond C H two, ठीक है, ये एक एल्कीन ले ली मैंने, और जस्ट मुझे इसका हाइड्रेशन करना है, तो मैंने यहाँ पे एच पॉजिटिव और एच टू ओ डाला, ठीक है, और हाइड्रेशन करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक, देखो ये जो दो कार्बन है मेरे पास, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, एक कार्बन वो कार्बन है जिसके पास हाइड्रोजन की कमी है, मतलब एक के पास सिर्फ एक ही हाइड्रोजन है, एक के पास दो हाइड्रोजन, तो मार्कोनी एडिशन हम कर देते हैं। तो यहाँ पे अब देखो OH का एडिशन करना है मुझे, OH डालना है, तो OH उसके पास जाएगा जिसके पास कम हाइड्रोजन है, और हाइड्रोजन उसके पास जाएगा जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन है, ठीक है। तो एच टू ओ को ऐड करना है मुझे इसमें, तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है सी एच थ्री इस वाले के पास क्या आ जाएगा, ओ एच आ जाएगा, और इस वाले के पास क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन। आप ऐसे समझ सकते हैं। आपको समझने का दूसरा तरीका ये है कि यहाँ पे देखो बेसिकली क्या हुआ होगा कि C H three C H double bond C H two, यहाँ पे इसने अपने इलेक्ट्रॉन्स इसको दे दिए, तो इसके ऊपर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया, और इस वाले के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो यहाँ पे जो हमारा एच टू ओ था वो एच ओ एच में टूटा, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, तो पॉजिटिव पार्ट किसके पास जाएगा, इस वाले के पास, और नेगेटिव पार्ट इस वाले के पास जाएगा, तो हमारा यही कंपाउंड बनेगा। ठीक है, समझ में आती है बात। आगे चलते हैं। इसके बाद हमारे पास एल्कीन से ही हमें फॉर्मेशन करनी है, और हमारे पास दूसरा तरीका आता है बाय हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, ठीक है। अब देखो कैसे। अब हाइड्रोबोरेशन का नाम सुनते ही तो शायद आप समझ गए होंगे कि भाई देखो जाहिर सी बात है मेरे पास होगी क्या, यहाँ पे एक एल्कीन होगी। अब इस एल्कीन में मैं क्या करूँगा, हाइड्रोबोरेशन, यानी कि ऑब्वियस सी बात है बी एच थ्री का इस्तेमाल करेंगे हम टी एच एफ की प्रेजेंस में। दूसरी चीज़, हम यहाँ पे परोक्साइड लेंगे बेसिक कंडीशन में। तो यहाँ पे अब भाई आपको क्या करना है, बोरेशन हाइड्रोबोरेशन करना है। तो यहाँ पे जो होगा वो एंटी मार्कोनी है ना, अपोजिट होगा। तो सी एच थ्री जिसके पास कम हाइड्रोजन है उसके पास एक हाइड्रोजन चला जाएगा, और जिसके पास ज़्यादा है उसके पास क्या आ जाएगा, ओ एच ग्रुप आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा प्राइमरी अल्कोहल बन गया। ठीक है, हाइड्रोबोरेशन करने से क्या बन गया, प्राइमरी अल्कोहल की फॉर्मेशन हो गई। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली बात है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट तरीका आता है एल्कीन से अल्कोहल बनाने के लिए, और वो तरीका है मेरे पास बाय ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। ठीक है, डीमर्क्यूरेशन। चलिए देखते हैं क्या होता है। भाई मेरे पास है एक एल्कीन, और इस एल्कीन का मेरे को क्या करना है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन और डीमर्क्यूरेशन करना है। तो यहाँ पे रिएजेंट आपको याद रखना है। रिएजेंट हम क्या डालेंगे यहाँ पे, देखो हम यहाँ पे डालेंगे मरकरी का सॉल्ट ना, H G O A C whole twice मरकरी एसीटेट, दूसरा NaBH4, ठीक है, ये डाल देंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, जैसे मार्कोनी एडिशन हुआ था सेम वही CH3, जिसके पास कम हाइड्रोजन है उसके पास OH, जिसके पास ज़्यादा है उसके पास हाइड्रोजन ऑलरेडी चला जाएगा, तो यहाँ पे एक कंपाउंड बन जाएगा मेरे पास, ठीक है। कौन सा अल्कोहल बन गया, सेकेंडरी अल्कोहल बन गया। इसके अलावा अब हमारे पास आता है एल्काइल हैलाइड से फॉर्मेशन करना है, ठीक है। नेक्स्ट तरीका आता है हमारे पास फ्रॉम एल्काइल हैलाइड। अब एल्काइल हैलाइड क्या होता है, आर एक्स, और आर एक्स का मैं क्या कर दूं बच्चे, आर एक्स का हाइड्रोलिसिस बाय हाइड्रोलिसिस, तो मेरे पास अल्कोहल की फॉर्मेशन हो जाएगी। तो चलिए करते हैं। अब देखो कोई भी एल्काइल हैलाइड ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, लाइक मैंने ले लिया C H three C H two C L, ठीक है, ये एक एल्काइल हैलाइड है और मेरे को हाइड्रोलिसिस करना है। हाइड्रोलिसिस करने के लिए मैं के ओ एच का यूज़ करूँगा और वो भी एक्वस में, क्योंकि ओ एच ऐड करना तो एक्वस में, अल्कोहलिक मत कर देना। या फिर आप इसकी जगह मॉइस्ट ए जी टू ओ ले सकते हो, ठीक है, कुछ भी ले सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारे पास फॉर्मेशन होगी वो किसकी होगी, सी एल की जगह क्या आ जाएगा, ओ एच आ जाएगा। तो यहाँ पे आ गया ओ एच ग्रुप, तो प्राइमरी अल्कोहल यहाँ पे बन गया। अच्छा, इसके अलावा जो आप है वो कार्बोनाइल कंपाउंड से भी बना सकते हो, मतलब कि कोई भी कार्बोनाइल कंपाउंड है आपके पास। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट मेथड लिख लेते हैं, फ्रॉम कार्बोनाइल कंपाउंड्स, ठीक है। अब कार्बोनाइल कंपाउंड्स की जहाँ तक बात है, देखो कार्बोनाइल कंपाउंड्स में एक कार्बन होगा, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यानी कि यहाँ पे बच्चे आपके पास एल्डिहाइड हो सकता है, कीटोन हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो जब भी हमें कार्बोनाइल कंपाउंड से पीछे की ओर चलना है ना, अल्कोहल बनाना है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, इसका रिडक्शन करना पड़ेगा। तो रिडक्शन करेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करेंगे और यहाँ पे बन क्या जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। इसके साथ एक हाइड्रोजन और एक OH ग्रुप आकर अटैच हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारे पास, अल्कोहल बन जाएगा। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि यहाँ पे जो हमने रिड्यूसिंग एजेंट है वो क्या यूज़ करें। तो देखो रिड्यूसिंग एजेंट आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो lithium aluminium hydride acidic condition में। आप यहाँ पे NaBH4 का यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पे सोडियम प्लस EtOH का यूज़ कर सकते हो, एथाइल हाइड्रोक्साइड। इसके अलावा आप निकिल हाइड्रोजन ये यूज़ कर सकते हो। तो इन चारों में से आप कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे यूज़ कर लो, रिडक्शन हो जाएगा और रिडक्शन होकर क्या बनेगा, अल्कोहल बनेगा। ठीक है, तो चलिए हम इनसे थोड़ा सा करके देख लेते हैं ना, तो ज़्यादा सही रहेगा। अब लाइक मेरे पास एक एग्जाम्पल है RCHO, एल्डिहाइड ले लिया। अब इस एल्डिहाइड में मैंने यहाँ पे यूज़ किया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, एसिडिक कंडीशन में। तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे हमारे पास एक अल्कोहल बनना है, तो RCH2OH क्या हुआ होगा, इसके साथ एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन इसके पास आ गया और एक हाइड्रोजन इसके पास, OH इसके साथ जुड़ गया। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन गया मेरा, अल्कोहल बन गया। दूसरी चीज, दूसरा एक और करके देखते हैं, मान लो मेरे पास है कीटोन। अब कीटोन है, कीटोन के अंदर मैंने यहाँ पे डाला रिड्यूसिंग एजेंट, मान लो NaBH4 डाला एसिडिक कंडीशन में, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे भी हमारे पास क्या होगा, अल्कोहल की फॉर्मेशन होगी, लेकिन यहाँ पे सेकेंडरी अल्कोहल बनेगा। ठीक है, इसके अलावा अगर मान लो हमारे पास तीसरा कंपाउंड है, क्या, एक साइक्लिक कंपाउंड है, और इस साइक्लिक कंपाउंड के साथ हमने ना दो चीजें करवा के देखते हैं। पहली, अगर मैं इसमें डाल दूं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, डी पॉजिटिव, एसिडिक कंडीशन मैंने डी पॉजिटिव ले लिया, ठीक है, थोड़ा समझाने के लिए। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बच्चे देखो ऑक्सीडेशन होना है, ऑब्वियस सी बात है, इस O के साथ एक D और इसी के साथ एक हाइड्रोजन आकर अटैच हो गया। लेकिन वहीं पे अगर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ NaBH4 एसिडिक कंडीशन में, तो देखो यहाँ पे क्या होता है। अब यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे OH और यहाँ पे D आकर अटैच हो जाएगा, देख रहे हो आप। इधर क्या हुआ, इस O के साथ D आकर अटैच हो गया और यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच हो गया। ये D क्या है जो हमने लिया था, अब ये H, यहाँ पे H, तो इस तरीके से आप ये क्या कर सकते हो, इनका ऑक्सीड रिडक्शन करवा सकते हो। इसके अलावा अगर मान लो आपके पास है कोई एल्कीन है, ठीक है, और उसके साथ एक एल्डिहाइड ग्रुप भी है, यानी कि इसका क्या नाम होता है आप जानते हो, इसको बोलते हैं क्रोटनल एल्डिहाइड, क्रोटोन एल्डिहाइड, ठीक है, मतलब कि डबल बॉन्ड कैरेक्टर भी है हमारे पास और एक एल्डिहाइड भी है। अब मैं चाहता हूं कि ये डबल बॉन्ड कैरेक्टर का कुछ नहीं बिगड़ना चाहिए, एल्डिहाइड रिड्यूस हो जाए अल्कोहल के अंदर। तो यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे यूज़ करूँगा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड और H पॉजिटिव। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेरे पास C H C H two O H, ठीक है, तो अल्कोहल में कन्वर्ट हो गया। इसके अलावा नेक्स्ट बात आती है हमारे पास ईथर से फॉर्मेशन करने की। हम ईथर से क्या कर सकते हैं, अल्कोहल बना सकते हैं फ्रॉम ईथर्स। तो देखो ईथर से कैसे बनाएंगे। अब ईथर क्या होता है, दो एल्काइल ग्रुप के बीच में ऑक्सीजन। आप यहाँ पे सिंपली डाइल्यूट H2SO4 का यूज कर सकते हो। अब डाइल्यूट H2SO4 का यूज किया तो देखो अब यहाँ से ना दो मोल ऑफ ROH बन जाएंगे, ठीक है, दो मोल ऑफ ROH। लाइक मेरे पास मान लो यहाँ पे है C H three O C H two C H three, ये है, और इसके अंदर आपने क्या किया, इसके अंदर आपने वही डाइल्यूट H2SO4 डाला। एक ईथर है मेरे पास, उसमें डाइल्यूट H2SO4 डाला। अब देखो यहाँ से दो तरह के अल्कोहल बन गए आपके। एक तो कैसा बन गया, एक बन गया C H three O H methyl alcohol, और दूसरा आपके पास बन गया इथाइल वाला, ठीक है। तो यहाँ पे दो अल्कोहल बन गए। तो ईथर से आप क्या कर सकते हो, ईथर से आप फॉर्मेशन कर सकते हो अल्कोहल की, ठीक है बच्चों। आगे की बाकी की फॉर्मेशन हम नेक्स्ट क्लास में सीखते हैं। Thank you.